जय गुरु जी संगत जी, गुरु जी के परिवार, Guruji today blessings में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले गुरु जी की सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सके। संगत जी, अगर आप अपना सत्संग गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सअप नंबर पर आप अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं ताकि हम गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर आपका सुंदर सा सत्संग अपलोड कर सकें। जय गुरु जी। आज का सत्संग संगत जी बहुत प्यारा और ब्लेस सत्संग है जिसमें गुरु जी की ब्लेसिंग्स भर भर के हैं कि मतलब कि संगत सिर्फ सोचती है और गुरु जी उसको कैसे पूरा करते हैं। पूरा ब्लेस सत्संग है और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया गुरु जी की बहुत ब्लेस संगत है। दिल्ली से मेनका वासन आंटी जी, हाँ जी, मेनका वासन आंटी जी ने दिल्ली से हमारे साथ सत्संग शेयर किया। आंटी गुरु जी की ब्लेसिंग्स की भी बहुत सेवा करती हैं, वो आंटी खुद आपको इस सत्संग में बताएंगी। बहुत प्यारा सत्संग है, सत्संग लास्ट तक सुनिएगा। और मैं आंटी का दिल से सुख शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरु जी से आज्ञा लेकर गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम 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 शुक्राना मेरे गुरुजी। आज गुरुजी की आज्ञा से, गुरुजी की परमिशन से मैं अपने बेटे परमार्थ वासन का सत्संग शेयर कर रही हूँ, जो उसका एक सत्संग जो है वो कंप्लीट हुआ है। सत्संग शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा अपने बेटे के लिए ही बताना चाहूँगी कि मेरा बेटा सत्रह साल का अभी कंप्लीट हुआ है और वो बहुत मतलब बिल्कुल क्लियरिटी क्लियर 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 मुंह पे बोल देता है चीज़ों को और ज़्यादा गुरु जी को नहीं मानता है। बट हाँ ये है कि मना भी नहीं मतलब कि करता कि मम्मा ये क्या कर रहे हो मत करो, ऐसा कुछ नहीं है। बस वो थोड़ा सा डिफरेंट है कि नहीं, लाइक जैसे प्रैक्टिकल चाहता था वो कुछ, तो बहुत टाइम से वो मुझे कहता था कि मुझे दिखाई नहीं देते हैं गुरुजी, और आप तो कहते हो कि मुझे दिखते हैं और मुझे तो दिखाई देते नहीं हैं, कहाँ हैं गुरुजी, कहाँ हैं गुरुजी। तो ऐसे वो कहता था। तो मैं और मेरे अंकल दोनों मिलके उसको यही समझाते थे कि तू गुरुजी से कुछ बोल और देख वो तेरी पूरी करेंगे, क्योंकि क्योंकि उसको हमने कभी ये कहा नहीं कि तू गुरुजी को मान या गुरुजी से कनेक्ट हो, तुझे जिसको मानना है तू उसको मान, हम हमें कोई दिक्कत नहीं है, तू जिसको चाहेगा उसको तू उसको मान, बाकी जब टाइम आएगा तो गुरुजी ऑटोमेटिकली तुझे कनेक्ट कर लेंगे अपने साथ, लेकिन हम तेरे को दबाव नहीं डालेंगे, ना ही हमने तेरे को आज तक दबाव डाला है और ना ही हम डालेंगे।
तो उस उस पर भी मतलब कि वो कुछ जवाब नहीं देता, बट हाँ बड़े मंदिर आता है, बहुत रेयर आता है हमारे साथ, बहुत कम आता है। और जब बोलते हैं कि इस हाथ में पकड़ाते हैं ब्लेसिंग की, दे ब्लेस कर, दे ब्लेसिंग दे सबको, तो वो भी कहता, वो यही कहता है कि नहीं मम्मा आप खुद ही दे दो। तो हम उस पर ज़्यादा प्रेशराइज भी नहीं करते हैं, नहीं बोलते ही नहीं है कुछ कि ठीक है जो तुझे ठीक लगता है तो वो कर। तो एक दिन ऐसे ही मैं बैठी हुई थी गुरुजी के सामने, मंत्र जाप चल रहा था और मंत्र जाप में थी, और उठ के मेरे पास स्पेशली आया और क्लियरली बोला कि मम्मा मैंने देखा है गुरुजी आपकी ना बड़ी बातें सुनते हैं, तो गुरुजी को मेरी तरफ से एक अरदास कर दो कि मुझे जो चाहिए ना वो मुझे मिल जाए। तो मैंने कहा मुझे क्या पता कि तुझे क्या चाहिए, तो तू एक काम करना कि तू गुरुजी से डायरेक्ट ही बोल। कह रहे नहीं नहीं आप मम्मा उनको बस ये कह दो कि परमार्थ को जो चाहिए वो गुरुजी उसको दे दो। मैंने कहा मैं ऐसे कैसे बोल दूँ, मुझे भी तो पता होना चाहिए कि तुझे क्या चाहिए। मैंने ऐसे उसको बोला। और फिर मैं अरदास सिर्फ यही बोलती हूँ कि सरबत का भला करो और सब में बेटा तू भी आ जाता है, मैं भी आ जाते हैं और सब आ जाते हैं। तो पता नहीं उसके माइंड में क्या चल रहा था उस टाइम पे। तो उसने बोला कि अच्छा चलो ठीक है छोड़ो, मैं छोड़ो चलो छोड़ो, ऐसे करके उसने कुछ बोला और चला गया। आफ्टर हाफ एन आवर वो दोबारा मेरे पास, मेरे आसपास घूम घूम रहा था और बोलता है कि मम्मा मुझे ना इत्र चाहिए। तो मैंने कहा इत्र चाहिए? मैंने कहा ये कौन सा तेरे दिमाग में चल रहा है इत्र का? तो उसने छोड़ते क्या कि, कि नहीं गुरुजी भी तो इत्र लगाते होंगे ना। तो मैंने कहा मुझे क्या पता। तो कहता है आपको नहीं पता? मैंने कहा नहीं मुझे तो नहीं पता। कहते हैं अच्छा, पर मम्मा मुझे तो इत्र चाहिए। तो मैंने कहा नहीं बेटा मैं तो नहीं लेके दूंगी ये चीज़ें। और मैंने उसको थोड़ा सा मतलब कि करने के लिए कि मैंने कहा भूत पड़ जाते हैं पीछे, ऐसे करके मैंने उसको बोल दिया कि ये थोड़ा शांत हो जाएगा। तो उस दिन ट्यूसडे था, मुझे अच्छे से याद है। और आफ्टर टू डेज़ बाद जब थर्सडे आया तो हम आराम से बैठे हुए थे और उसने आज तक कभी ये नहीं कहा कि हम चलो मैं बड़े मंदिर चलता हूँ या बड़े मंदिर चलो या आप कभी आप बड़े मंदिर नहीं जा रहे, ऐसा कुछ नहीं बोलता वो। इनफैक्ट अगर पहले पूछ लेता है कि आज तो आप बड़े मंदिर नहीं जा रहे, फिर अब जब हम कहते हैं ना कि जो मालिक का हुक्म होएगा, तो आगे से बोलता था कि अच्छा मालिक का तो हुक्म यही है बच्चे के साथ रहो, <laughs> तो वो ऐसे बोलता है। तो मैंने कहा हमारा भी हुक्म ये है कि बच्चा हमारे साथ चले, तो ऐसे करके हम बात करते हैं। तो उस दिन उसने बिल्कुल उल्टा बोल दिया। थर्सडे का दिन था और कोई दो ढाई बजे का टाइम रहा होगा। तो मेरे बेटा ने एकदम से बोला कि अरे आज बड़े मंदिर नहीं चलना। तो मैं एकदम सनक रह गई कि ये एकदम लाइंस कैसे चेंज हो गई। That's mean कि ही is agree, मतलब वो एग्रीड हो गया, हो रखा है, मतलब उसको अंदर से है कि बड़े मंदिर जाना है। तो मैं उसने जैसे ही ये चीज़ बोली, मैंने कहा हाँ हाँ चल चल बड़े मंदिर चलते हैं, बड़े मंदिर चलते हैं। मैंने मिनट नहीं लगाया और उसने बोला और हम लोग बड़े मंदिर के लिए निकल गए। वो गुरु जी की एक स्पेशल ब्लेसिंग होगी उसके लिए या जो भी था, या उसके माइंड में क्या था नहीं पता।
जब हम Bade Mandir पहुँचे और उस दिन हम Bade Mandir बहुत जल्दी पहुँच गए। नॉर्मली हमें दो घंटा लगता है बाई स्कूटी और उस दिन हम सवा घंटे के अंदर अंदर Bade Mandir पहुँच गए। मतलब मंदिर खुलने में टाइम था और हम वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर जहाँ जब मंदिर खुला और हम हार्डली दस पंद्रह मिनट पहले जैसे पहुँचे तो जहाँ पर जल प्रसाद मिलता है वो आगे मेरा वेट कर रहा था और जैसे ही मुझे जल प्रसाद मिला और मैं आगे गई और जब मैं उससे मिली तो मुझे एकदम ही रिसेंटली उसने बोला कि क्या Guruji इत्र नहीं लगाते? तो Guruji भी तो इत्र लगाते होंगे ना, तो मुझे इत्र चाहिए मम्मा और रोज़ वाला चाहिए। और मैंने कहा बेटा मैं तो तुझे लेके दूंगी नहीं। तो उसने वहीं खड़े खड़े फिर बोला कि मम्मा तो फिर एक काम करो ना, आप आज Guruji, आज तो आप Guruji के पास आए हो, देखो मैंने भी आपको अब पूछा तो आप चल पड़े, तो अब आप ना Guruji को आप यहीं बोल दो कि मेरे बेटे को रोज़ वाला इत्र चाहिए। मैंने कहा देख तू आया है खुद, आज तू खुद आया है और तू खुद ही बोल उनको, अगर उनके घर आ गया Guruji के तो तू खुद बोल कि मुझे रोज़ का इत्र चाहिए और मेरी मम्मा मुझे लेके नहीं देती है, तो Guruji आप ले दो, आप दे दो। अगर उन्होंने देना होगा तो तुझे डायरेक्ट देंगे, तेरे पास डायरेक्ट पहुंचेगा और डायरेक्ट ही तेरे पास इंफॉर्मेशन आएगी कि तेरे पास रोज़ का इत्र आ रहा है। मैंने ऐसे उसको वहाँ खड़े हुए बोला, और खड़ा इन द सेंस जब हम चल रहे थे, तो उसने कहा हाँ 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 मैं ना Guruji को बोलूँगा, मम्मा तो मुझे लेके देती नहीं है इत्र, हाँ हाँ मैं बोलूँगा। तो मैंने कहा कि तू मनी मन बोलियो कि जो आसपास संगत हो उनको डिस्टर्बेंस ना हो, अपने अंदर से बोलियो जो बोलना है। और वो मेरे साथ चल रहा था। तो इसी दौरान जब मैं समाधि स्थल पे पहुंची तो मेरे हाथ में राइट साइड में जो मेरा ब्रेसलेट पहना हुआ है, मुझे बहुत तेज खारिश शुरू हो गई उस टाइम पे। तो हार के मैंने वो ब्रेसलेट उतारा उसी टाइम पे और आ, मैं पहले अपनी पॉकेट में रखने लगी तो मेरी पॉकेट्स दोनों फुल थी, ब्लेसिंग्स थी उसमें, मेरे अंकल मेरे आगे थे, मैंने उनको पकड़ाया। तो पहली बार में उन्होंने मना करा, दूसरी में भी मना करा, बट थर्ड टाइम में उन्होंने जो है वो लिया और मतलब ये कहते हाँ हाँ मैंने पॉकेट में डाल लिया। और हम उस टाइम पे चलते चलते मतलब कि उस टाइम पे हम समाधि पे पहुँचे थे और ये एंट्री करी थी जब हमने Bade Mandir में, तब की बात है। और उसके बाद हमने बैठे, लंगर प्रसाद लिया और हम बाहर आ गए। जब मैं बाहर आई बिल्कुल, तो बाहर आके हाँ, Guruji महाराज को मत्था टेका, आज्ञा ली और इतने में मेरे को अपना ब्रेसलेट याद आया। मैंने अपने अंकल से मांगा तो मेरे अंकल के पास ब्रेसलेट नहीं था और वो कहते ओह वो तो वहीं गिर गया। और मैं इतना मेरे को लगा कि वहीं कैसे गिर गया और मैं रोने लग गई एकदम से। मेरा बेटा एकदम परेशान हो गया उसी टाइम पे कि क्या हो गया मम्मा। मैंने कहा वो बॉम्बे वाली ब्लेसिंग गिर गई जो मैंने तीन महीने से पहनी हुई थी, जनवरी में आई थी वो मुझे, और वो मुझे 2022 में न्यू ईयर पे गिफ्ट में मिली थी, तो वो जनवरी में। और मैं बहुत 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 रो रही थी उस टाइम पे। तो फिर मैंने मत्था टेका और फिर से गुरुजी को अरदास करी कि मुझे नहीं पता कि वो कहाँ गिरा है कहाँ नहीं गिरा है, लेकिन अगर सच में जिसको चाहिए होगी वो ब्लेसिंग, जिसके पास पहुंचनी होगी और जिसको कदर होएगी ना गुरुजी, उस तक पहुंचाना, और किसी के पैरों में ना आए वो ब्लेसिंग, कहीं कॉर्नर पे गिरे गिरी हुई भी हो तो कहीं कॉर्नर पे गिरी हो, किसी के पास, किसी के पैरों में ना आए। और ये अरदास करके हम चले आए। उसके बाद मेरे बेटे के बर्थडे में बीस बीस दिन रह गए थे, बीस पच्चीस दिन, और मेरे को रोज़ मेरा बेटा पूछ रहा था और मैंने एक दिन इरिटेट होके ही उसको बोल दिया कि जब मैं ही नहीं लेके दे रही तेरे को इतने, तो गुरुजी क्यों लेके देंगे तेरे को, और तूने अगर गुरुजी से बोला है तो फिर थोड़ा वेट कर ले, क्या पता वो तुझे कैसे देंगे कैसे नहीं देंगे। उसी दौरान उसका बर्थडे भी आ गया और निकल गया। मेरे को थोड़ा सा फील हुआ कि गुरुजी आप तो बच्चों को बर्थडे पे इतनी इतनी ब्लेसिंग्स देते हो, मेरे बेटे के लिए एक भी ब्लेसिंग नहीं है आपके पास। क्योंकि माँ हूँ तो मैंने ये चीज़ बोल दी गुरुजी को, तो बट हाँ उसके बाद थोड़ा सा सॉरी भी फील किया कि नहीं नहीं, अगर मैं माँ हूँ उसकी तो मैं भी तो बेटी हूँ अपने गुरुजी की, और वो मेरे माता पिता हैं, तो वो सही टाइम पे एक राइट टाइम चूज़ करेंगे और वहाँ तक उसको वो, तब उसको वो ब्लेसिंग्स देंगे। हो सकता है कि वो उसके बर्थडे वाले दिन वो राइट टाइम ना हो। तो ऐसे मैंने सोचा। और अभी एक दिन पहले ही मेरे बेटे ने मुझे बोला उन्नीस मार्च को कि मम्मा आ, आ, मुझे ना बहुत मन कर रहा है इत्र वाला लगाने वाला, रोज़ वाला, आप ही ले दो ना प्लीज़। तो मैंने कहा नहीं, परमार्थ आएगा तो गुरुजी की तरफ से आएगा, वरना मेरी तरफ से तो क्रॉस समझ ले, मैं नहीं लेके दूंगी। मैं तुझे पता है मेरे को थोड़ी सी इरिटेशन होती है, मैं नहीं लेके दूंगी। तो और उसी दिन सेम डे हमारे घर में इतनी फ्रेगनेंस, इतनी फ्रेगनेंस थी गुलाब की, और उसी दिन से हमें इतने गुलाब दिखने लग गए, इतने। मेरा बेटा मेरे साथ जैसे मार्केट जा रहा है या कहीं सत्संग में जा रहे हैं तो ओरिजिनल गुलाब जो होते हैं, जो पेड़ों, जो पौधों पौधों पे लगे हुए गुलाब होते हैं, पत्तियां नहीं, सिर्फ रेड गुलाब ही गुलाब, रोज़ ही रोज़। वो इतना खुश हुआ, कहता मम्मा लगता है इस साल कुछ ज़्यादा गुलाब हो गए, ऐसे उसने मुझे बोल बोला। और उसके बाद जो है मैंने एक सत्संग सुना एक फर्स्ट इक्कीस फर्स्ट नवरात्रे वाले दिन के बाद भूमि आंटी का दिल्ली में, और जो उन्होंने सत्संग शेयर करा वो मेरे बेटे का के लिए सत्संग था कि उत इत्र की बॉटल जो है रोज़ वाली गुरुजी उसको उसको डायरेक्ट भेज रहे हैं। और मैं इतनी खुश, इतनी खुश। और जो ब्रेसलेट उनको मिला है वो ब्रेसलेट भी मेरा ब्रेसलेट था, जो एक मोती जिसमें कम था और नॉट बंधी हुई थी उस ब्रेसलेट में। और मैं बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ कि जो गुरुजी से अरदास करी थी कि जिसको सच में कदर हो उस ब्रेसलेट की, उसको ही वो ब्रेसलेट गुरुजी देना, किसी के पैरों में नहीं आना चाहिए वो ब्रेसलेट। और ऐसे गुरुजी ने उस संगत तक वो ब्रेसलेट दिया और मेरे बेटे के लिए इत्र जो है वो पहुँचाए पहुँचा रहे हैं गुरुजी, और डायरेक्ट गुरुजी की तरफ से मेरे बेटे के लिए, मतलब गुरुजी के बेटे के लिए इत्र गुरुजी अपने बेटे के लिए भेज रहे हैं। और मैं इतनी इतनी खुश हूँ कि गुरुजी, मैं क्या बोलूँ गुरुजी का, मतलब कि जितना गुणगान करूँ गुरुजी का कम है, जितना शुक्राना करूँ मैं अपने मालिक का वो कम है। अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी का। और मेरे बेटे ने रियलिटी में बहुत बहुत खुश है और बस उसने जय गुरुजी तो वो बोलता ही था, अब तो उसने शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी बोलता है। और वो इतना खुश है, वो आई थिंक जब तक ये सत्संग अपलोड होगा तब तक मेरे बेटे के पास इत्र की बॉटल आ जाएगी और वो आंटी जो ब्लेस्ड इत्र है वो मेरे बेटे तक पहुंचाएंगे। और मेरे बेटे को गुलाब का इत्र पसंद है और वो गुलाब का ही इत्र आ रहा है उसके लिए। तो इतनी इससे बड़ी ब्लेसिंग क्या होएगी कि मेरे बेटे ने जो एक प्यारी सी गुरुजी से अरदास करी और किस तरह से करी और गुरुजी ने उसको वो जो उसकी अरदास कबूल हुई बाकायदा, और जो गुरुजी का टाइम था उस टाइम पे आ रहा है। तो ये माइंड से चीज़ें बिल्कुल निकाल देनी चाहिए कि हमने मांगा तो हमें इस टाइम पे मिलना है, कि हमारे बर्थडे आ रहे हैं तो हमारे बर्थडे पे ही मिलेगा। नहीं, हो सकता है कि वो बर्थडे वाला दिन हो सकता है कि वो नहीं इतना ब्लेस हो कि कोई और दिन उसके लिए ब्लेस हो। और आज नवरात्रे चल रहे हैं और गुरुजी ने जो चोला भी चेंज करा हुआ है, अभी कल चोला जो चेंज करा उन्होंने, वो पूरा माता रानी का चोले में बैठ गए हैं गुरुजी। तो और मुझे पता है कि गुरुजी जो इत्र है वो कल में हंड्रेड परसेंट पहुंच जाएगा, यानी कि पच्चीस तारीख को, छब्बीस तारीख को। तो अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी का, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का। जितना शुक्राना करूँ मैं कम है गुरुजी का, बहुत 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 शुक्राना है। और संगत जी कोई भूल चूक हो जाए तो माफ़ करना। और किसी भी संगत को हाँ, लॉकेट प्रसाद या ब्रेसलेट या गुरुजी के स्वरूप चाहिए हो तो प्लीज़ बताना। और नारंग अंकल से उनसे नंबर ले लीजिएगा। और किसी किसी भी संगत को सत्संग का स्वरूप भी चाहिए हो तो वो भी बताइएगा, लेकिन उनके घर सत्संग हो तभी वो स्वरूप अवेलेबल हो पाएगा उनके लिए। तो शुक्राना गुरुजी महाराज आपका अनंतम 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 शुक्राना मेरे गुरुजी का कि उन्होंने मुझे ये सेवा बख्शी। और मेरे मेरा मैं सॉरी गुरुजी, मैं फिर से मेरा बोल रही हूँ, अपने बेटे के लिए स्पेशल इत्र गुलाब वाला उनको उसको भेज रहे हैं, भेज दिया है। और बहुत बहुत शुक्राना आंटी का भी कि।